Hello friends, CKD stock market news channel के अंदर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं। देखिए, आज मैं आपके सामने एक क्वेश्चन को रख रहा हूं और इस क्वेश्चन से काफी सारे लोगों के डाउट्स क्लियर होते हुए देखने को मिलेंगे। मेरे भाई, क्वेश्चन ये कह रहा है कि देखिए, लॉन्ग टर्म के लिए क्वांट का बेस्ट फंड कौन सा हो सकता है। तो आज हम इस क्वेश्चन का आंसर देने की चेष्टा करेंगे। अब मैं यहाँ पे इकोनॉमिक्स का एक फॉर्मूला लगाता हूँ और एक और इकोनॉमिक्स के एक फॉर्मूले में चीजें, जब भी इकोनॉमिक्स की बात होती है यहाँ पर ये लाइन आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलती है, अदर थिंग्स बीइंग इक्वल। ठीक है, अब ये ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि मुझे एज के बारे में पता नहीं है, गोल क्या है इसके बारे में भी पता नहीं है, फाइनेंशियल सिचुएशन कैसी है इसके बारे में भी पता नहीं है, कितनी वेल्थ है इन्वेस्टर की इसके बारे में भी पता नहीं है। तो इस वजह से क्वेश्चन सिर्फ मैं एक लॉ की तरह ही पढ़ने वाला हूं, वर्ड बाय वर्ड। जो मैं समझ रहा हूं वो है फंड चाहिए क्वांट का और टाइम और ड्यूरेशन है लॉन्ग टर्म के लिए देना चाहते हैं। चलिए बात करते हैं क्वांट के फंड्स की। तो देखिए, वन बाय वन करके क्वांट के सारे फंड्स की मैं बात करूंगा। सारे से मतलब है मैंने आज क्वांट के आठ फंड्स को सेलेक्ट किया है। तो मेरे मित्र, आज मैंने जो आपके सामने पहला mutual fund रखा है उसका नाम है quant active fund direct plan growth. आप हमेशा कोशिश करें कि डायरेक्ट प्लान को ही लेकर के आएं, क्योंकि रेगुलर प्लान से डायरेक्ट प्लान के अंदर आपको ज्यादा ज्यादा रिटर्न देखने को मिलता है। तो Quant active fund की बात अगर हम करेंगे तो ये एक मल्टी कैप कैटेगरी का mutual fund है। इस फंड की खासियत ये है कि इससे पहले 65% मिनिमम आपको एटलीस्ट 65% आपका इक्विटी में जाता था। फिर उसके बाद सेबी का एक सर्कुलर आया जिसके थ्रू अब एटलीस्ट 75% असेट मैनेजमेंट कंपनी को 75% इक्विटी के अंदर डालना ही डालना होता है और ये 25-25% करके टुकड़ों में बांटा जाता है, जैसे स्मॉल कैप, मिड कैप और लार्ज कैप इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है 25 25 25%। ठीक है, तो अब ये फंड किन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होता है और कितना रिटर्न दिया है? अगर हम Quant active fund की बात कर रहे हैं तो 20.67% के सीएजीआर के हिसाब से पिछले 10 सालों में इस mutual fund ने अपना रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को बना करके दिया है। ये फंड मेरे दोस्त क्या है कि जो लोग कम रिस्क लेना चाहते हैं, एज जिनका 45 के ऊपर है या जॉब पे सिक्योरिटी थोड़ा सा कम है, उनके लिए सही रह सकता है। प्लस नजरिया जिनका शॉर्ट टर्म जैसे कि 5 से 10 साल के लिए रहता है, उनके लिए ये फंड सूटेबल माना जाता है। अब मैं बात कर रहा हूं आपके सामने दूसरे mutual fund की, quant flexi cap fund direct plan growth. अगर हम इसकी बात कर रहे हैं तो 19.26% के सीएजीआर के हिसाब से इस mutual fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न पिछले 10 सालों में बना करके दिया है। अब ये फंड किन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा? फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के अंदर एटलीस्ट 65% पैसा आपका जाता है मेरे भाई किसके अंदर, इक्विटी के अंदर, और बचा कुचा पैसा ये लोग डालते हैं कहां पे, डेट फंड्स के अंदर। यही रीजन है कि मल्टी कैप से फ्लेक्सी कैप के अंदर कम रिटर्न मिलता है। ठीक है, शॉर्ट टर्म लाइक 5 से 7 सालों का जिनका होराइजन होता है, जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करने के लिए किसी mutual fund को ढूंढते हैं, उन्हें फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का mutual fund सेलेक्ट करना चाहिए। तो कम रिस्क वालों के लिए ये फंड सही रहता है। ठीक है, ये बात हो गई। तो दो फंड की चर्चा हो गई यहां से, क्वांट के एक्टिव फंड की और क्वांट के फ्लेक्सी कैप फंड की। जो मैंने नेक्स्ट mutual fund आपके सामने रखा है उसका नाम है क्वांट फोकस्ड फंड। ये एक लार्ज कैप कैटेगरी का mutual fund है। 17.63% के सीएजीआर के हिसाब से अपने इन्वेस्टर्स को इस mutual fund ने रिटर्न बना करके दिया है। चूंकि एक लार्ज कैप कैटेगरी का mutual fund है, इस वजह से ये फंड उनके लिए सही है जो लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करने के लिए देख रहे होते हैं, जैसे कि 25 से 30 साल, ठीक है। जो मैंने नेक्स्ट mutual fund रखा है उसका नाम है Quant infrastructure fund और ये एक थीमेटिक कैटेगरी का फंड है। 17 परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से पिछले 10 सालों में इस mutual fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न बना के दिया है। जिसको इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर पसंद है या ऐसे वो लोग जो लोग क्या करते हैं कि भाई साहब जो लोग होंगे लाइक सिविल इंजीनियर वगैरह होंगे, सिविल इंजीनियर में जिनका जॉब होगा, क्योंकि जो लोग जॉब को, जो लोग जिस सेक्टर में जॉब करते हैं, इस तरीके से बोलेंगे, जो लोग जिस सेक्टर में जॉब करते हैं उन सेक्टर के बारे में उनको काफी अच्छा नॉलेज होता है। तो सिविल इंजीनियर को इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर से ज्यादा मुझे नहीं लगता किसी और इंसान को नॉलेज भी होगा। तो इस वजह से मैक्सिमम यही लोग इन्वेस्ट करते होंगे। तो इस वजह से Quant infrastructure fund का रिटर्न आप देख सकते हो। अगर आपको थीमेटिक पसंद है, वो भी इंफ्रास्ट्रक्चर से लगाव है, तो आप इस फंड के लिए देख सकते हो। नेक्स्ट जो mutual fund मैंने आपके सामने रखा है वो है quant large quant large and mid cap category का mutual fund, वो भी डायरेक्ट प्लान से रिलेटेड। 18.65 परसेंट का रिटर्न पिछले 10 सालों में अपने इन्वेस्टर्स को इसने सीएजीआर के हिसाब से बना के दिया है। अगर हम इस फंड की बात करेंगे तो मेरे भाई ये देखो, रिटर्न आपको ना बहुत कम मिलेगा इस फंड के अंदर और ना ही बहुत ज्यादा मिलेगा। जबकि मैं कम की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब है कि आपको ऐसा नहीं है कि लार्ज कैप कैटेगरी का रिटर्न मिल जाए। जबकि मैं ज्यादा रिटर्न की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको स्मॉल कैप कैटेगरी का रिटर्न मिल जाए, पर कहीं ना कहीं आपको एक लार्ज और मिड कैप का चूंकि एक कॉम्बो मिल जाता है, इस वजह से रिटर्न आपका मिड कैप और स्मॉल कैप इसके दा, इसके दायरे में ही रिटर्न कहीं ना कहीं घूमता रहता है। तो ये ज्यादा सही है पीछे के किसी भी फंड से। जितने मैंने ऊपर जो पिछले फंड्स की बात करी है, जैसे active fund, flexi cap, focused fund, infrastructure, उनसे काफी लाख गुना बेटर है क्वांट का लार्ज और मिड कैप फंड। ड्यूरेशन और टाइम फ्रेम आपको कितना देना पड़ेगा, मिनिमम आपको 25 से 35 साल देना चाहिए ऐसे फंड्स के अंदर। नेक्स्ट जो mutual fund मैंने आपके सामने रखा है उसका नाम है Quant mid cap fund. यहां भी नजरिया जो है 15 से 35 साल का इतना नजरिया होना ही चाहिए, तभी सक्सेसफुल रिटर्न की उम्मीद मिलने की आप आशा करें। नेक्स्ट जो मैंने mutual fund आपके सामने रखा हुआ है, इन्वेस्टर का बहुत ही पसंदीदा इस समय का quant small cap fund direct plan growth 17.87 percent के सीएजीआर के हिसाब से पिछले 10 सालों में रिटर्न आया है। अब आप कहेंगे कि भाई साहब क्वांट स्मॉल कैप का रिटर्न तो काफी कम है 17 परसेंट के हिसाब से, पर इस फंड के ऊपर नजर इस वजह से होनी चाहिए कि अगर हम पिछले तीन साल का अगर हम कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट यानी कि पिछले तीन साल का सीएजीआर देखें तो मेरे भाई 50 परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से रिटर्न दिया है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स लाइक जो लोग 10 से 35 साल 10 से 35 साल किसी mutual fund के अंदर रुक सकते हैं तो उनके लिए ये mutual fund सही रह सकता है मेरे भाई। नेक्स्ट जो मैंने mutual fund आपके सामने रखा है उसका नाम है quant tax plan direct growth. तो मेरे भाई अगर हम Quant tax plan की बात करें तो ये एक ईएलएसएस कैटेगरी का mutual fund है, जो टैक्स पेयर हैं, जो जो डायरेक्ट टैक्स का भारत सरकार को पेमेंट करते हैं, जो आईटीआर का फाइल करते हैं, उन लोगों के लिए ये फंड ज़्यादा सूटेबल है, क्योंकि एटीसी के अंदर आपको एक लाख पचास हज़ार रुपए तक का डिडक्शन मिल जाता है। अगर हम वहीं इसके रिटर्न की चूंकि बात कर रहे हैं तो 21.16 परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से इस म्यूचुअल फंड ने रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर किया है पिछले दस सालों में। मेरे भाई, अब क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन का पैरामीटर समझते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन देखिए ये कह रहा था कि जैसा कि मैं समझ पा रहा हूं कि क्वांट एसेट मैनेजमेंट कंपनी का फंड चाहिए, वो भी लॉन्ग टर्म कैटेगरी के लिए, तो मैं मान के चल रहा हूं मेरे भाई पंद्रह से पैंतीस साल, पंद्रह से पैंतीस साल देने वाले हो, पक्का है इतना पंद्रह से पैंतीस साल आप देने वाले हो, क्वांट एसेट मैनेजमेंट का लॉन्ग टर्म की कैटेगरी के लिए आपको फंड देख रहे हैं, ठीक है। तो इस कैटेगरी में डेफिनेटली स्मॉल कैप और मिड कैप अच्छी वेल्थ बना के देंगे लॉन्ग टर्म में आपको। पर प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी? प्रोबेबिलिटी ये है कि आपको वॉलेटिलिटी ज़्यादा झेलनी पड़ेगी, 50 परसेंट आपको अपना पोर्टफोलियो नीचे भी देख सकते हो म्यूचुअल फंड का, ठीक है। इसके साथ साथ जर्नी आपके रोलर कोस्टर की तरह रहेगी। तो इस वजह से बस ये चीज़ें अगर आपने झेल ली किसी तरीके से तो रिटर्न आपको स्टॉक मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा जो बना के देता है म्यूचुअल फंड की कैटेगरी में वो है स्मॉल कैप और मिड कैप की कैटेगरी। चलिए क्वांट खलास हो गया इस वीडियो में। कोई आपके अंदर डाउट आ रहा है मेरे भाई तो पहले इस वीडियो को दोबारा अच्छे से देखें, आपका आंसर आपको मिल जाएगा। हर हर महादेव, हरि शरणम, अयप्पा शरणम। बात करनी हो मेरे भाई तो यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में जाना, वहां पर मेल भी लिखा हुआ है, वहां पर व्हाट्सएप नंबर भी लिखा हुआ है, जहां आपको कन्वीनियंट लगे वहां से आप संपर्क कर सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल सब्सक्राइब।